वजन घटाने के लिए रोज पिए आंवले की चाय, जाने इसके फायदे और बनाने का तरीका। आंवला, जिसे भारतीय आंवले के रूप में भी जाना जाता है, ये एक ऐसा फल है जो भारत का मूल है और इसका उपयोग हजारों वर्षों से आयुर्वेदिक चिकित्सा में किया जाता आ रहा है। ये फल हरे पीले रंग का होता है और इसका स्वाद खट्टा कड़वा होता है। इसका उपयोग अक्सर भारतीय व्यंजनों में स्वाद जोड़ने के लिए किया जाता है और विभिन्न हर्बल तैयारियों में भी इसका उपयोग किया जाता है। आंवला में एंटीऑक्सीडेंट, Vitamin C और अन्य लाभकारी यौगिकों की उच्च सामग्री के कारण इसे सुपरफूड माना जाता है। इसके कई स्वास्थ्य लाभ है, जिनमें प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देना, पाचन में सुधार, स्वस्थ त्वचा और बालों को बढ़ावा देना और सूजन को कम करना शामिल है। आंवला का उपयोग आयुर्वेदिक चिकित्सा में विभिन्न रूपों में किया जाता है, जिसमें च्यवनप्राश भी शामिल है। आंवला एक पारंपरिक हर्बल है जिसे दीर्घायु और अच्छे स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए माना जाता है। आंवला आहार पूरक के रूप में कैप्सूल या पाउडर के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। कुल मिलाकर आंवला एक पौष्टिक और बहुमुखी फल है, जिसका उपयोग सदियों से इसके स्वास्थ्य लाभ और पाक उपयोग के लिए किया जाता आ रहा है। आंवला चाय भारतीय आंवले से बनी एक प्रकार की हर्बल चाय है, जिसे आंवला के नाम से भी जाना जाता है। साथ ही ये आयुर्वेदिक दवाओं में भी प्रयोग किया जाता है। आंवला चाय बनाने के लिए ताज़े या सूखे आंवले के फलों को अदरक, दालचीनी या इलायची जैसे अन्य जड़ी बूटियों और मसालों के साथ गर्म पानी में भिगोया जाता है। चाय को शहद या चीनी से मीठा किया जा सकता है और अक्सर इसके स्वास्थ्य लाभों के लिए इसका सेवन किया जाता है, जिसमें प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देना, पाचन में सुधार करना और स्वस्थ त्वचा और बालों को बढ़ावा देना शामिल है। इस फल में Vitamin C और अन्य एंटीऑक्सीडेंट की मौजूदगी के कारण आंवला चाय का स्वाद थोड़ा खट्टा और कड़वा होता है। कुछ लोगों को यह एक अर्जित स्वाद लग सकता है और इसे अधिक स्वादिष्ट बनाने के लिए मिठास या अन्य स्वादों को जोड़ना पसंद कर सकते हैं। कुल मिलाकर आंवला चाय एक ताज़ा और स्वस्थ पेय विकल्प है, जिसका गर्म या ठंडा आनंद लिया जा सकता है। वजन घटाने के लिए आंवला चाय के संभावित लाभ हो सकते हैं, क्योंकि यह कैलोरी में कम और फाइबर में उच्च है। आंवला एंटीऑक्सीडेंट से भी भरपूर होता है, जो सूजन को कम करने में और metabolism में सुधार करने में मदद कर सकता है। आंवला चाय वजन घटाने में सहायता करने वाले मुख्य तरीकों में से एक है। शुगर लेवल को भी ये नियंत्रित करने में मदद करता है। वही आंवला में क्रोमियम नामक यौगिक होता है, जो शरीर में इंसुलिन के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। आंवला चाय पाचन में सुधार करने और स्वस्थ आंत माइक्रोबायोम को बढ़ावा देने में भी मदद कर सकती है, जो वजन घटाने पर सकारात्मक प्रभाव डाल सकती है। जब पाचन तंत्र ठीक से काम कर रहा होता है तो यह सूजन को कम करने में मदद कर सकता है, जो वजन बढ़ाने में योगदान कर सकता है। हालांकि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि अकेले आंवला चाय पीना वजन घटाने के लिए कोई जादुई उपाय नहीं है। किसी भी संभावित वजन घटाने के लाभ के लिए आंवला चाय के सेवन के साथ स्वस्थ आहार और नियमित व्यायाम दिनचर्या को बनाए रखना महत्वपूर्ण है।
बहुत सारे ऐसे फूड्स और हर्ब्स है जो weight loss में आपकी मदद कर सकते हैं और आंवले की चाय भी इसमें शामिल है। आपने कई तरह की चाय का सेवन किया होगा, कभी अदरक की, नींबू की, तो कभी तुलसी की चाय। हम सभी ने कभी ना कभी इन सब का सेवन ज़रूर किया होगा। और जब वज़न कम करने की बात आती है तो हर कोई green tea पीने की सलाह देता है। कई विशेषज्ञ green tea के फायदे के बारे में बताते हैं, लेकिन इसके अलावा भी कई चाय है जो आपकी वज़न घटन में मदद कर सकती है, जैसे कि आंवला की चाय। आंवले की चाय के फायदे। आंवले की चाय उन लोगों के लिए है जिनके पास समय नहीं है जिम और योगा सेंटर जाने का, तो ऐसे लोग इससे अपने फैट को कम कर सकते हैं। आंवले के न्यूट्रिएंट की बात करें तो इसमें एंटीऑक्सीडेंट, Vitamin C, पॉलीफिनोलिक्स और कई मिनरल्स मौजूद होते हैं। ये सभी तत्व आपके शरीर को किसी न किसी तरीके से फायदा पहुंचाते हैं। वजन घटाने के लिए आंवले की चाय कैसे बनाएं? सामग्री: दो कप पानी, एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, दो तुलसी के पत्ते, एक चम्मच सूखा आंवला पाउडर। तरीका: आंवला की चाय बनाने के लिए एक पैन में दो कप पानी डालें। जब पानी गर्म होने लगे तो इसमें एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, दो तुलसी के पत्ते और एक चम्मच सूखा आंवला पाउडर डालें। इस मिश्रण को अच्छी तरह से उबालें और फिर इसे छान लें। इसमें थोड़ा सा शहद और चुटकी भर काली मिर्च मिलाएं। इस चाय को रोज पिए। इस तरीके से आंवले का सेवन निश्चित ही आपके वजन को कंट्रोल करेगा और फैट को भी कम करेगा। इससे पाचन संबंधी परेशानी दूर होती है और metabolism भी मजबूत होती है। जानिए वजन घटाने में कैसे मददगार साबित हो सकती है आंवला की चाय। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर आंवला पाउडर, जिसका उपयोग आंवला चाय बनाने में किया जाता है, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है जो सूजन से लड़ता है। कई अध्ययनों से पता चलता है कि इन्फ्लेशन का सीधा संबंध वजन बढ़ने से है। पाचन को बढ़ावा देता है। आंवला पाउडर fiber से भरपूर होता है जो पाचन को बढ़ावा देने के लिए बहुत फायदेमंद है। एक प्रभावी तरीके से वजन घटाने के लिए पाचन तंत्र को दुरुस्त रहना और अच्छी gut health बहुत जरूरी है। रक्त शर्करा को नियंत्रित करें। आंवला में क्रोमियम तत्व होता है जो रक्त शर्करा के स्तर को प्रभावी ढंग से नियंत्रित करता है। इसलिए आंवला का सेवन रक्त शर्करा में अचानक वृद्धि या गिरावट को रोक सकता है। इस प्रकार मधुमेह को रोकता है और वजन बढ़ने का कारण बनता है। जी हाँ, यदि आपकी फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा नहीं है तो यह चाय आपका वजन बढ़ने नहीं देगी। आंवला की चाय न केवल वजन कम करने में मदद कर सकती है, बल्कि साथ ही यह आपके शरीर को कई बीमारियों से भी बचा सकती है। इसके कई आयुर्वेदिक लाभ भी है। बॉडी डिटॉक्स होती है। आंवले के पाउडर में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में मदद करते हैं। इससे बॉडी डिटॉक्स होती है और वजन घटाने में भी मदद मिलती है। भूख कम लगती है। आंवले के पाउडर में काफ़ी मात्रा में fiber होता है जो पाचन तंत्र को स्वस्थ रखता है। इससे कब्ज और अपच जैसी पाचन संबंधी समस्याएं दूर होती है। आंवले की चाय का सेवन करने से भूख कम लगती है। इससे आप ओवर ईटिंग करने से बचते हैं, जिससे वजन घटाने में भी मदद मिलती है।
ब्लड शुगर लेवल नियंत्रित रहता है। आंवले में एंटी डायबिटिक गुण होते हैं, जिससे शरीर में ब्लड शुगर लेवल नियंत्रित रहता है। डायबिटीज़ के मरीजों के लिए भी आंवले की चाय का सेवन फायदेमंद हो सकता है। इससे डायबिटीज़ और वजन को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। metabolism बूस्ट होता है। वजन नियंत्रित करने के लिए शरीर का metabolism अच्छा होना चाहिए। आंवले की चाय पीने से शरीर का metabolism बूस्ट होता है, जिससे वजन घटाने में मदद मिलती है। बढ़ते वजन को कंट्रोल करने में आंवले की चाय का सेवन प्रभावी हो सकता है। हालांकि अगर आप किसी तरह के स्वास्थ्य समस्या से जूझ रहे हैं तो डॉक्टर से सलाह के बाद ही आंवले की चाय का सेवन करें। कुछ स्वास्थ्य समस्याओं में आंवले की चाय का सेवन करना हानिकारक साबित हो सकता है। आपको मेरा आज का टॉपिक अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि आपको मेरे आने वाली अच्छी अच्छी नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। ऐसी नई नई वीडियो और अच्छे टॉपिक्स मैं आपके लिए लाता रहूँगा। आज के लिए इतना ही। आपका और आपके परिवार का ध्यान रखिए। नमस्कार, मिलते हैं अगली वीडियो में।